तो वीडियो पॉज करो, सॉल्व करने की कोशिश करो। कहता है particle are moving with same velocity which है मैक्सिमम de Broglie wavelength. अब यहाँ एक क्वेश्चन दिया हुआ प्यारे बच्चों, इसमें एक पार्टिकल मूव कर रहा है तो हमें मैक्सिमम de Broglie wavelength निकालना है। तो लैम्डा इज इक्वल टू क्या होता है, H upon linear momentum M V, ठीक है। अब देखो लैम्डा मैक्सिमम तभी होगा, अब particle are moving with same velocity, सभी पार्टिकल की वेलोसिटी सेम है, तो वेलोसिटी सेम है तो एक काम करते हैं, इसको एनर्जी के टर्म में लिख लेते हैं, two times M kinetic energy under root. तो particle are moving with same velocity, नहीं इसकी हमें ज़रूरत नहीं है, हमें इसी से काम चल जाएगा, ठीक है। तो वेलोसिटी सेम है तो लैम्डा मैक्सिमम उसका होगा जिसका मास मिनिमम होगा, क्योंकि वेलोसिटी सेम है यार। यहाँ पर देखो तो वेलोसिटी सेम है तो जिसका मास मिनिमम होगा उसका लैम्डा मैक्सिमम होगा। तो मास मिनिमम किसका है इसमें से, चलो देख लेते हैं, ठीक है। मास मिनिमम देखो मास ऑफ मास ऑफ जो न्यूट्रॉन है, मास ऑफ न्यू न्यूट्रॉन तो 1.67 और 50 इंटू टेन की पावर माइनस ट्वेंटी सेवन के जी होता है, ठीक है। और मास ऑफ प्रोटॉन जो होता है, प्रोटॉन का प्रोटॉन का मास अगर देखोगे तो 1.67 और 27 इंटू टेन की पावर माइनस ट्वेंटी सेवन के जी होता है, ऐसा कुछ, ठीक है। ये वैल्यू आपको याद होगी और कंपेयर कर लो यहाँ से, ठीक है, इन सभी के मासेस जो है, हाँ। और mass of mass of electron जो होता है वो 9.1 point one into ten की पावर माइनस थर्टी वन के जी होता है, जो सबसे कम है। और मास ऑफ अल्फा पार्टिकल जो होता है four times mass of electron होता है। तो ये अब देखो कम, वैसे तो आपको पता होना चाहिए, वैल्यू याद करने की ज़रूरत नहीं है यार। इसमें सबसे ज़्यादा, सबसे कम मास प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन और अल्फा पार्टिकल और बीटा इलेक्ट्रॉन से और बीटा इलेक्ट्रॉन से अल्फा पार्टिकल का मास बीटा का फोर टाइम्स होता है और ये टेन टेन की पावर थर्टी वन के जी होता है। तो ऑब्वियसली सबसे कम बीटा है, और अगर सबसे कम अगर देखोगे तो मास सबसे कम जो मास है वो बीटा पार्टिकल का है, क्योंकि ये इसका फोर टाइम्स बड़ा है, तो मास मिनिमम बीटा के लिए है, तो लैम्डा मैक्सिमम इसी के होगा, डी ऑप्शन सही है। क्लियर है? चलो वीडियो पॉज करो, खुद सॉल्व करने की कोशिश।